आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे रिलेशनशिप इश्यूज के बारे में और उसे कनेक्ट करेंगे देव ऊर्जाओं के साथ। कोई भी संबंध जो दो लोगों के बीच में होता है, हम उसे रिलेशनशिप ही तो कहते हैं। हमारा मस्तिष्क एक संबंध को कैसे समझता है या वो अपने अंदर क्या परसेप्शन बनाता है। परसेप्शंस जो हम किसी चीज के लिए बनाते हैं, परसेप्शन को हिंदी में धारणा भी कहा जा सकता है। ये जितनी हमारी धारणाएं हैं जो हम सोचते हैं, ये कहीं ना कहीं उन 45 शक्तियों के साथ कोरिलेट करती है जो हमारे वातावरण में एग्जिस्ट होती हैं। आगे इसी को समझते हुए मैंने कुछ बातें जो आम तौर पे लोगों के भाव रहते हैं रिलेशनशिप को लेके, वो समझने की कोशिश करी। एक भाव मुझे ना कोई स्पेस नहीं देता, आई नीड सम स्पेस। ये जो स्पेस वाली फीलिंग है ना, ये है हमारा अंतरिक्ष। अगर ये बिगड़ जाता है वातावरण में तो व्यक्ति को ना थोड़ा घुटन सा महसूस होता है। उसे ऐसा लगता है कि मुझे मेरा मन चाहा वातावरण नहीं मिल पा रहा है, मुझे वो फ्रीडम नहीं मिल पा रही है जो मैं चाहता हूं। ये फ्रीडम, ये स्पेस, ये सब इंटरकनेक्ट करता है इस आकाश की ऊर्जा के साथ। आकाश, अंतरिक्ष। फिर और थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो एक रिलेशनशिप में क्या ऐसी बात है जो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ चाहता है। मैंने काफ़ी बार इस पे अध्ययन किया तो मुझे एक ही बात समझ में आई और वो है समझ। एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ एक समझ चाहता है कि वो मुझे समझे और मैं उसे समझ पाऊं। ये जो समझ है, जब हम किसी को नहीं समझ पाते या हम अपनी भावनाएं किसी के साथ साझा नहीं कर पाते या उसे समझा नहीं पाते, तो हम कहाँ एंड अप हो जाते हैं? हम झंझटों में एंड अप हो जाते हैं। ये जो झंझट है, ये जो झंझवाद है, बिना किसी बात के लड़ाई हो जाना, विवादों में फंस जाना, आप इसे रिलेशनशिप के साथ भी कोरिलेट कर सकते हैं और बाकी फील्ड ऑफ लाइफ के साथ भी कोरिलेट कर सकते हैं, क्योंकि ये लेक्चर रिलेशनशिप के इश्यूज के बारे में है। तो ये जो झंझट है, ये झंझट जब हम किसी को नहीं समझ पाते ना, तो हम उसे अपनी भावनाएं एक्सप्रेस करने लग जाते हैं, हम उसे और अच्छे से समझाने लग जाते हैं और कई बार वही समझ झंझटों में कन्वर्ट हो जाती है। ये जो झंझट है, ये है रुद्र।
रुद्र नॉर्थ वेस्ट का एक देवता, हम कहते भी हैं ना नॉर्थ वेस्ट को कि ये हमारे सपोर्ट का जोन है। तो सपोर्ट के जोन में सबसे पहली एनर्जी फ़ील्ड जो आती है वो है ब्रह्मा। ब्रह्मा से ट्रेवल करके मित्र और बुधर, इन दोनों देवताओं से आगे बढ़ते हुए रुद्र पे आती है और रुद्र के बाद दो एनर्जीज और हैं जो सपोर्ट का जोन बनाती है। ये छह ऊर्जाएँ एक नॉर्थ वेस्ट के सपोर्ट के जोन को बनाती है, पर उसमें भी जो रुद्र है वो एक मीडिएटर है दो लोगों को आपस में बातों को समझाने का। ये जो सृष्टि है ये समझ से चलती है। कोई भी व्यक्ति जो आपको समझेगा वो आपके साथ रहेगा। ऐसा तो आप लोगों ने महसूस किया होगा ना, जो आपको जितना आपसे ज्यादा समझता है वही आपके सबसे ज्यादा नजदीकी होगा और वही आपको सपोर्ट करता होगा। तो ये समझ, ये रुद्र की फंक्शनिंग के वजह से होती है। डिसऑर्डर होने से, है ना, कोई विकार आने से समझ जो वातावरण में है वो थोड़ी कम हो जाती है और झंझटों में वो कन्वर्ट हो जाती है। उसका बदलाव, कभी भी किसी एनर्जी फील्ड की हम बात करते हैं तो पॉजिटिव वे में वो फंक्शनिंग कराती है जो उसका एट्रीब्यूट है, और वही चीज जब डिस्टर्ब हो जाती है तो वो फंक्शनिंग होने लग जाती है जो उसके नेगेटिव इंपैक्ट्स हैं। तो समझ, रुद्र। और आगे बढ़ते हैं तो एक बात आती है कि मैं यहाँ खुश नहीं हूँ। रिलेशनशिप में ये तीन मेजर फैक्टर्स हैं। एक, मुझे स्पेस नहीं मिलती, दूसरा, मुझे कोई समझता नहीं है, और तीसरा, मैं यहाँ खुश नहीं हूँ, खुशी नहीं है इस वातावरण में, मैं अंदर से खुश ही नहीं हूँ। ऐसी कुछ बातें अगर आपने सुनी हो तो आपका ध्यान जाना चाहिए ईस्ट के जयंत के ऊपर। जयंत, हमने फन एंड क्रिएशन के जोन के बारे में सुना है। फन एंड क्रिएशन के जोन में जो ई थ्री का देवता है वो है जयंत। जयंत के वजह से खुशी का एहसास होता है किसी भी वातावरण में। आप उसे किसी भी कॉन्टेक्स्ट के साथ जोड़ सकते हो, पर क्योंकि रिलेशनशिप की बात चल रही है तो यह है खुशी। एक संबंध तब तक बरकरार रहता है जब तक उस संबंध में खुशियाँ बरकरार रहती हैं। जहाँ खुशियाँ खत्म होने लगती है वो संबंध भी खत्म हो जाता है। ये मानव अपने जीवन को आगे बढ़ाने के लिए ऐसा ही करता है। मानवीय जीवन के ये मापदंड है, ऐसे मान सकते हैं। अगर आप अपने जीवन में किसी भी प्रकार की तकलीफ रिलेशनशिप को लेके फेस कर रहे हो, सबसे पहले इन तीनों ऊर्जाओं को अपने घर में देखें। अगर वॉशरूम है, कोई सीवरेज है, या जोन ही कटा है, या वो ऊर्जा किसी वजह से डिस्टर्ब हो गई है, मान लीजिए आपने कोई स्टोर रूम बना दिया है या ग्लटर वहाँ पर पड़ा है, तो तत्काल प्रभाव से, तत्काल प्रभाव से उसे हटा दीजिए, क्योंकि ये तीन मापदंड किसी रिलेशनशिप को आगे बढ़ाने के लिए काम आते हैं। ये तीनों मापदंडों के व्यवस्थित होने से एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ एक रिलेशनशिप बनाता है। पारिवारिक, सामाजिक या खुद के निजी रिलेशंस, पर्सनल रिलेशंस भी होते हैं ना वो। और वातावरण में अगर ये तीनों एनर्जीज किसी ना किसी विकार में होगी, डिस्टर्ब होगी, तो आपको इन्हीं से रिलेटेड इश्यूज आएंगे जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया। ये कंपलसरी टूल हैं जिसके वजह से एक रिलेशनशिप फ्रूटफुल होता है। इसमें बैलेंस के नाम पे हमने कुछ Remedies बनाई है और उसे हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि कुछ ऐसे एरियाज जिसमें आप ये कार्य नहीं कर सकते, आप वॉशरूम शिफ्ट नहीं कर सकते, आप सीवरेज चेंज नहीं कर सकते, तो कुछ बैलेंस के नाम से Remedies आप उस पर लगा सकते हैं। इन Remedies को आप ऐसा समझें कि कुछ नहीं से कुछ हासिल हो जाएगा। इसका जो उपचार, स्टैंडर्ड उपचार है, उन डिस्टर्ब एरियाज में होने वाली एक्टिविटीज के साथ रिमूवल ही है, रिमूव करना ही है, पर बैलेंस एक बार के लिए आपको कुछ राहत दे सकता है। अब ये तीन तो स्टैंडर्ड है जिनका रेमेडी केवल रिमूवल है, और इनके साथ चार और देवता हैं जो एक रिलेशनशिप को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले तो ये तीन ही हैं। फिर आपने ये सुना होगा कि मेरी कोई केयर नहीं करता। वैसे तो केयर टेक की जिम्मेदारी व्यक्ति की स्वयं की होती है, पर कई बार हम रिलायबल हो जाते हैं लोगों पे और सिर्फ इसी तरीके से सोचने लग जाते हैं कि हमारी कोई केयर नहीं करता। ये जो केयर है ये माता का एट्रीब्यूट है। माँ से सबसे ज्यादा केयर मिलती है ना पूरे जीवन में, तो माँ के वजह से ही ये पूरी केयर होती है। पर हम रिलेशनशिप में भी यही सब बातों को नोट करते हैं कि कितनी वो केयर करता है। अगर ये फील्ड डिस्टर्ब होगी, ये फील्ड वैसे तो अदिति की है, एन सेवन का जो देवता है ना नॉर्थ में, उसकी है। ये भाव ही आता है उसी के वजह से। एक रेस्टोरेंट में खाना खाने गए हैं, अगर अदिति डिस्टर्ब होगा तो भाव ऐसा आएगा कि यहां पर कोई मेरे लिए खड़ा ही नहीं है ऑर्डर लेने के लिए, जबकि व्यक्ति खड़ा होगा, कोई ना कोई ऑर्डर लेने के लिए खड़ा होगा। पर कई बार ये भाव ही जागृत होता है इस फील्ड के डिस्टर्ब होने से कि मेरी कोई केयर नहीं करता। ये कुछ ऐसे मनोभाव हैं जो रिलेशनशिप में आगे के चरणों में आते हैं। तो केयर, अदिति, इसे बैलेंस से व्यवस्थित किया जा सकता है। और आगे जाते हैं, कई बार आपने सुना होगा कि वो जिद पकड़ के बैठ गया है, वो जिद में है, वो किसी की मानता ही नहीं। ऐसे रिलेशनशिप में कुछ बातें हैं ना, ये जो जिद है ये है एस सेवन के देवता भिंगराज के वजह से। लेट गो भी कहा गया ना इस जोन को। अगर आप इस जोनल प्रॉपर्टीज को देखेंगे तो ये लेट गो का भी जोन है। लेट गो रिलेशनशिप में सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है। किसी भी रिलेशनशिप को लॉन्ग लास्ट करने के लिए लेट गो बहुत आवश्यक टूल है। पर लेट गो जब वातावरण में खराब हो जाता है या कहें भिंगराज खराब हो जाता है तो व्यक्ति जिद्दी, रिजिड इस तरीके का बिहेव करता है। तो इस पे थोड़ा नजर डाल लीजिए। फिर बात आती है शोष की। डब्ल्यू सेवन का देवता है शोष, डिप्रेशन के जोन में भी आता है शोष। बहुत बार मैंने इस एनर्जी फील्ड को यह समझा कि व्यक्ति बिना बात के रोता रहता है। ये रिलेशनशिप में ना मानवीय दिमाग खुद ही समझ लेता है कि बात बहुत छोटी सी है पर रोना इतना बड़ा। तो ये डब्ल्यू सेवन के डिस्टर्ब होने के वजह से उस भवन में ये फीलिंग आती है कि बिना बात के केवल रोता ही रहता है। और आगे बढ़ते हैं, चौथी सहायक एनर्जी जो है भृश, ई एस सी के जोन में आती है। भृश है हमारे दिमाग में कंटिन्यूअस चलने वाले थॉट प्रोसेस, पर कभी ये डिस्टर्ब होते हैं तो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के लिए दिन भर सोचता रहता है, उसी थॉट प्रोसेस में रहता है। एकदम नजदीकी रिलेशनशिप की बात करें तो बहुत ज्यादा भी व्यक्ति को बांध के रखना उसे खोने के बराबर ही तो होगा। आकाश ई एट का देवता से एकदम कनेक्टेड ये ई सेवन की एनर्जी फील्ड है वृष। इन चारों एनर्जीज को आप जैसे ही स्टैब्लिश करते हो या रीस्टेट करते हो, काफी सारे रिलेशनशिप के इश्यूज खत्म हो जाएंगे। सबसे मेन तीन एनर्जीज हैं, उनके ऊपर आप ज्यादा उपचारों में ना जाके उनका प्रॉपर इलाज ही कर दीजिए। और इन चारों एनर्जीज में, क्योंकि ये कॉर्नर्स की एनर्जीज हैं, सारी सात नंबर की एनर्जीज हैं, और देखेंगे तो इसी तरीके के बहुत सारे कॉम्बिनेशंस हैं जो आपको आगे इस चैनल में मिलते जाएंगे। इन सात नंबरों की एनर्जी से जो आप हासिल करोगे वो और भी डोमेन्स ऑफ लाइफ में काफी काम आएगा, रिलेशनशिप के अलावा भी। लेट गो, एक लेट गो को ही लेके छोटे से लेक्चर और दे देता हूं। लेट गो भिंगराज की बात करते हैं। अगर एक व्यापारी अपने रेट को लेके रिजिड हो जाए तो माल भी तो नहीं बिकता ना। अगर वो जिद पकड़ ले कि मैं इससे कम में नहीं बेचूंगा, तब भी माल नहीं बिकता, तब भी डील नहीं होती। वैसे ही रिलेशनशिप में भी ये लेट गो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और व्यक्ति के वजन में भी आप इसे ऐसे भी निकाल सकते हो, जिस व्यक्ति का वजन भी ज्यादा बढ़ जाता है, डेट मीन्स कि उसकी बॉडी मल को त्याग नहीं रही, तो लेट गो नहीं हो पा रहा।
और वजन बढ़ते जा रहा है। बहुत सारी चीजें एक ही देवता से निकाली जा सकती है। चलिए, कैसा लगा ये लेक्चर? आगे इसी तरीके की और भी इंफॉर्मेशन अगर आप चाहते हैं तो अभी हमारा तेरह दिसंबर को एक ऑनलाइन कोर्स हो रहा है जो कि सात दिनों का है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अपने दोस्तों यारों के बीच में इस वीडियो को जरूर शेयर करें। क्या पता आपके इस छोटे से प्रयास से उसकी जीवन में खुशियां लौट आए। धन्यवाद।